Hi friends, welcome to cook with Shagun. आज हम बनाएंगे Mango falooda. गर्मियों के सीज़न में हमें ठंडा ठंडा खाने का या पीने का मन होता है, उसमें falooda तो बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आज हम ठंडा ठंडा मैंगो फ्लेवर का falooda बनाएंगे, वो भी weikfield कंपनी का जो Falooda Mix आता है उससे हम बनाएंगे। इस पैकेट में सेवैया फ्लेवर्स सब होता है मैंगो का, तो इसमें हमें कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे हमें लेना है एक लीटर दूध लेना है। ये दूध उबला हुआ नहीं है, डायरेक्ट हम थैली में से या पाउच में से निकाल देंगे, बस वो ही हमें यहाँ पे यूज़ करना है। तो एक लीटर यहाँ पे दूध लिया है। यहाँ पे मैंने अमूल शक्ति जो आता है वो दूध लिया है। और यहाँ पे हमें इसमें डालना है 200 सौ एम एल पानी डालना है। तो ये मेरा 250 एम एल का कप है, उसमें से मैंने 200 एम एल पानी इस दूध में डाल दिया है। इसे मिक्स कर देंगे और इसमें एक बॉईल आए तब तक हम इसे उबालेंगे। आपको इसे बीच-बीच में चलाते रहना है क्योंकि दूध नीचे चिपक सकता है। एक उबाल आ चुका है दूध में। अब हम गैस क्या करेंगे, पहले हम मीडियम फ्लेम थी, अब हम गैस की फ्लेम लो कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे इसे मिक्स कर देंगे। ये जो Falooda Mix है ये 200 ग्राम का पैकेट है, तो इसमें से 6 ग्लास तो आराम से बन जाते हैं। तो ये Falooda Mix में जो था वो हम डाल देंगे दूध में, क्योंकि दूध में उबाल आ चुका है। अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे क्योंकि ये नीचे चिपक सकता है और हमें इसे 10 से 15 मिनट ही पकाना है। 10 से 15 मिनट के बाद ये फालूदा है सेव, वो पक जाएगी अंदर और ये जो दूध है एकदम क्रीमी हो जाएगा। तो 10 से 15 मिनट के लिए हम इसे उबालेंगे। अब हम यहाँ पे गैस की आंच मीडियम कर देंगे और इसे लगातार चलाते जाएंगे। धीरे धीरे आप देख सकते हो कि दूध गाढ़ा होने लगा है और इसका कलर भी बिल्कुल चेंज हो रहा है और इसमें से मैंगो का जो स्मेल है बहुत ही अच्छा आ रहा है। इस तरह से इसे लगातार चलाते रहिए तो 10 से 15 मिनट के अंदर ये falooda रेडी हो जाता है। तो falooda भी हमारा रेडी है। यहाँ पे हम गैस की आंच बंद कर देंगे। कढ़ाई को हम गैस से उतार लेंगे और इसे हम रूम टेम्परेचर पर आने देंगे। उसके बाद ही हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करके फ्रिज में हम इसे रख देंगे। फ्रिज में आपको 2 से 3 घंटे के लिए इसे रखना है। 2 से 3 घंटे के बाद falooda एकदम चिल ठंडा हो चुका है। अब हम इसे सर्व करेंगे। यहाँ पे एक मैंने बड़ा सा ग्लास लिया है, इसके अंदर मैंने मैंगो के छोटे-छोटे पीसेस थोड़े डाल दिए हैं और यहाँ पे मैंने चिया सीड्स लिए हैं, आप सब्जा सीड्स भी ले सकते हो। चिया सीड्स को मैंने पहले से ही पानी में भिगो लिया था 20 मिनट के लिए। तो यहाँ पे थोड़े से हम चिया सीड्स की लेयर कर देंगे।
फालूदा सेव को अब डाल दीजिए। यहाँ पे आप बीच में एक ड्राई फ्रूट्स का लेयर कर सकते हो और छोटे छोटे मैंगो के जो पीसेस किए हैं उसका भी लेयर कर सकते हो। उस तरह से भी आप ग्लास को सर्व कर सकते हो। और यहाँ पे ऊपर मैंने Mango Icecream भी डाला है। आप यहाँ पे बिना आइसक्रीम के भी सर्व कर सकते हो। और जो Mango Icecream है उसकी रेसिपी यानी कि shortvideo मेरी चैनल पे है, तो आप वहाँ पे देख सकते हो। ऊपर थोड़े बादाम और पिस्ता के टुकड़े डाल दिए हैं और आम के भी टुकड़े डाल दिए। तो यहाँ पे हमारा Mango falooda रेडी है। एकदम ठंडा ठंडा आप इसे सर्व करिए गर्मी के दिनों में, सबको घर में बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो और शेयर भी कर सकते हो। Thank you for watching.